हेलो एवरीवन तो आज हम पढ़ेंगे लाइट लाइट के बारे में थोड़ा सा और फिर हम पढ़ेंगे रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट ठीक है? तो मिरर्स कौन कौन से होते हैं? प्लेन मिरर्स स्फेरिकल मिरर्स ये हम सब अपनी वीडियोस में देखेंगे। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि लाइट क्या है ठीक है? हम सबको पता है लाइट क्या है मतलब रोशनी है ना जिसके बिना हमारा लाइफ हमारी लाइफ बिल्कुल पॉसिबल ही नहीं है। तो light is a form of energy that enable us to see around us ठीक है? हमारे चारों तरफ़ जो भी हम कुछ मतलब हम एक कदम चलते हैं, हम इधर उधर देखते हैं तो ये किसकी वजह से पॉसिबल है? सिर्फ और सिर्फ लाइट की वजह से, ठीक है? तो एक तरह एक तरह की एक एनर्जी है फॉर्म ऑफ एनर्जी जैसे heat is a form of energy similarly light is a form of energy है ना? सो, हमारा जो टॉपिक है मेन स्टार्टिंग जो होती है हमारे चैप्टर टेन की उसमें हम क्या पढ़ते हैं पहले? रिफ्लेक्शन ठीक है? रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट तो बेसिकली रिफ्लेक्शन क्या होता है कि कोई भी अगर हमारे पास सरफेस है उसमें आ, किसी भी कहाँ किसी भी सोर्स से लाइट इंसिडेंट हुई तो जब वो लाइट इस सरफेस पे स्ट्राइक की तो क्या होगा? वो बाउंस बैक होके मतलब बाउंस करेगी यहाँ पे और वापस से बैक चले जाएगी ठीक है? तो इसको हम क्या बोलते हैं? इस फिनोमिना को क्या बोलते हैं हम? Reflection so it is bouncing back of light rays on striking the surface मतलब एक सरफेस है उस पर लाइट रेज आई ठीक है स्ट्राइक की और जो वो लाइट इंसिडेंट रे थी वो बाउंस बैक हो गई। और इस फिनोमिना को हम रिफ्लेक्शन बोलते हैं। तो ये जो लाइट आ रही है ये क्या है? इंसिडेंट रे और ये जो जब स्ट्राइक की सरफेस पे और जो रिफ्लेक्ट हुई मतलब बाउंस होके जो वापस गई दैट इज़ रिफ्लेक्टेड रे अब अगर इस सरफेस पे मैं एक 90 डिग्रीज पे एक लाइन ड्रॉ करूँ, इस लाइन को हम क्या बोलते हैं? नॉर्मल ओके और नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच के एंगल को हम क्या बोलते हैं? एंगल आई और नॉर्मल और रिफ्लेक्शन के बीच नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच के एंगल को हम क्या बोलते हैं? एंगल आर ठीक है? तो angle I is angle of incidence मतलब हमने हमेशा जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, वो हमेशा इंसिडेंट रे और नॉर्मल के विद रिस्पेक्ट लेना है और रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल के विद रिस्पेक्ट लेना है। इसीलिए हमने इस सरफेस के बिल्कुल परपेंडिकुलर नॉर्मल ड्रॉ करना है और दोनों के दोनों एंगल्स इसी के कॉरेस्पॉन्डिंग लेने हैं, ठीक है? तो इन दोनों को हम क्या बोल रहे हैं? Angle I angle of incidence angle R angle of reflection तो ये डायग्राम आपको क्लियर है, ठीक है? और हम लॉज भी पढ़ते हैं, छोटी क्लासेस में हम लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़ते हैं, उसी को हम रिकॉल करते हैं यहाँ पे कि जो एंगल आई रहेगा हमेशा एंगल आर के बराबर रहेगा, ठीक है? मतलब जितने एंगल पे लाइट, इंसिडेंट लाइट सरफेस पे स्ट्राइक करेगी नॉर्मल के साथ, उतने ही एंगल पे वो वापस रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है। तो that is angle I equal to angle R. और दूसरा लॉ क्या होता है रिफ्लेक्शन का, that is incident ray, normal and reflected ray. मतलब ये जो तीनों रेज हैं, ये इंसिडेंट रे है, ये रिफ्लेक्टेड रे है और ये नॉर्मल है, तो ये तीनों के तीनों lie in the same plane, मतलब जिस प्लेन पे स्टार्टिंग हो रही है उसी प्लेन पे ये तीनों रेज लाई करेंगी। तो यहाँ पे ये जैसे हम देख रहे हैं कि ये प्लेन है एक, और इंसिडेंट रे इसी प्लेन पे, फिर उसी प्लेन पे वो वापस गई है और इसी प्लेन पे क्या है हमारी नॉर्मल, ठीक है। तो ये दो हमारे पास लॉज हैं। अब वैसे तो हमने इसमें जो भी मेन हमारा चैप्टर है इस पे हमारे पास स्फेरिकल मिरर्स हैं, जिसमें कि कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर्स हम पढ़ते हैं, स्फेरिकल मिरर्स के टाइप्स। लेकिन कई बार क्वेश्चन प्लेन मिरर से भी आ जाता है। तो प्लेन मिरर से बेसिकली क्वेश्चन क्या बनता है कि प्लेन मिरर में आपकी जो इमेज होती है उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं या उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, ठीक है। तो प्लेन मिरर पहले तो देख लेते हैं नेम से, as name suggest it will have plane reflected surface, है ना, मतलब इस तरीके से प्लेन होगा और हम इसको ऐसे डिनोट करते हैं कि एक स्ट्रेट लाइन और साथ में ये इस, इस टाइप से पॉलिश हम इसको दिखाते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास प्लेन मिरर्स और ये हमारा रिफ्लेक्शन की डेफिनेशन और डायग्राम और ये लॉज। प्लेन मिरर्स की कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब उन इमेजेस की प्रॉपर्टीज़ देखने से पहले हम ये देखते हैं कि हमारे पास इमेजेस कितनी टाइप्स की होती हैं, ठीक है। तो हमारे पास दो टाइप्स की इमेजेस हैं, रियल एंड वर्चुअल। तो रियल और वर्चुअल का ये मैंने आपको डिफरेंस बना के दिया है, तो हम इसको लाइन बाय लाइन इसको रीड करते हैं और इसको समझते हैं। Real image is that image which is formed when reflected rays actually meet at certain point. मतलब कि कोई भी हमारे पास इंसिडेंट रेज जब आ रही हैं और जब वो रिफ्लेक्ट होंगी तो रिफ्लेक्ट होने के बाद वो एक एक्चुअली मीट कर रही हैं किसी पॉइंट पे। मतलब फॉर एग्जांपल अगर ये हमारे पास इस टाइप से लाइट है, इंसिडेंट रे आ रही है और जब ये रिफ्लेक्ट होंगी तो मान लो ये कोई सरफेस था, ठीक है, तो जब ये रिफ्लेक्ट होंगी तो ये एक्चुअल में मीट कर रही हैं, है ना। तो जब एक्चुअली किसी पॉइंट पे रिफ्लेक्टेड रेज मीट करें दैट इज़ रियल इमेज, और वर्चुअल इमेज बिल्कुल इसका ऑपोजिट कि जब reflected rays do not meet actually but appear to meet at certain point, हमें लगता है कि वो बन रही होंगी, मतलब हम इमेजिनरी उसको ड्रॉ कर पाते हैं बट वो एक्चुअली मीट नहीं करती रेज, ठीक है। मतलब रिफ्लेक्टेड रेज एक्चुअली वो डाइवर्ज करती हैं और हम उसको फिर बाद में इमेजिन uh, करते हैं, इमेजिनरी पॉइंट पे हम उसको सोचते हैं कि वो अपीयर हमें लगती है, ठीक है। तो that is virtual image and it is always inverted.
ठीक है इन्वर्टेड मीन्स अगर हमारे पास ऑब्जेक्ट सीधा है तो ये हमें इमेज हमारी ऑपोजिट आएगी अपसाइड डाउन आएगी। और it is virtual image is always erect कि जैसे हमारा ऑब्जेक्ट है, वैसी हमारी इमेज आएगी। ठीक है, अगर सीधे खड़े हम मिरर में तो हम सीधे दिखते हैं ना तो मतलब हमारा जो प्लेन मिरर होता है, ये मैं एग्जांपल देती हूँ आपको, उससे क्लियर होगा। And real image it can be obtained on screen ठीक है तो मतलब क्योंकि ये एक्चुअल में मीट कर रही हैं तो ये स्क्रीन पे भी बनेंगी, लेकिन वर्चुअल इमेज एक्चुअल में तो मीट नहीं कर रही ना रिफ्लेक्टेड रेज तो वो हम खुद सोचते हैं कि वो किसी सर्टेन पॉइंट पे इमेजिनरी है कि वो अपीयर टू मीट हैं तो वो स्क्रीन पे नहीं बनती हैं। फॉर एग्जाम्पल जो हमारा डेली लाइफ का एग्जाम्पल है, हमारा मिरर ठीक है? तो ये देखो, ये हम जब मतलब मिरर के सामने खड़े होते हैं तो हमारी जो इमेज है वो बिल्कुल इरेक्ट सेम साइज़ की बनती है है ना? ना हम मोटे दिखते हैं मिरर में, ना हम पतले दिखते हैं। तो बिल्कुल सेम साइज़ की हमारी इमेज दिखती है और ये जैसी हम मतलब ये एक्चुअल में ऑब्टेन नहीं होती स्क्रीन पे, क्योंकि स्क्रीन आप मतलब करके भी देखना, अगर आप पीछे होगे तो वो आप और पीछे जाएगी, है ना? आगे आओगे तो आप क्लोज आती है आपकी इमेज तो वो वर्चुअल इमेज होती है, क्योंकि प्लेन मिरर मैं आपको प्लेन मिरर का डायग्राम बना के दिखाऊँगी रे डायग्राम कि प्लेन मिरर में हमेशा जो इमेज होती है वो वर्चुअल इमेज बनती है, ठीक है? तो ये हमारे पास मिरर का जो एग्जाम्पल है वो वर्चुअल है तो इसलिए ये कभी भी स्क्रीन पे नहीं बनती इमेज और हमेशा इरेक्ट होती है, जैसे हम सीधे खड़े हैं तो उल्टे नहीं दिखते, हम सीधे ही दिखते हैं, ठीक है? और जो रियल इमेज की एग्जाम्पल है that are that movie on cinema screen ठीक है? इमेजेस ऑन सिनेमा स्क्रीन तो जो प्रोजेक्टर से हमें इमेजेस दिखती है वो स्क्रीन पे होती है हमारी तो वो रियल इमेज होती है। तो ये हमारा रियल और वर्चुअल इमेज का डिफरेंस है। इसके बाद आपको रियल और वर्चुअल में बहुत अच्छे से डिफरेंस समझ आएगा जब आप प्लेन मिरर की करेक्टरिस्टिक्स देखेंगे। ठीक है तो ये हमारे पास characteristics of image formed by plane mirror. तो इसकी ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये मैंने पॉइंट्स लिखे हैं। एक तो ये वर्चुअल है, ठीक है, प्लेन मिरर में हमेशा आप मतलब रिफ्लेक्टेड रेज कभी मीट नहीं करेंगी, they will appear to meet, तो दैट इज़ वर्चुअल इमेज. और सेकंड थिंग है इरेक्ट, ठीक है, क्योंकि प्लेन मिरर मतलब हमारी डेली लाइफ में हमारा मिरर जो है वही प्लेन मिरर का बेस्ट एग्जाम्पल है। तो हमें पता है कि उसमें हम सीधे दिखते हैं, जैसे हम खड़े होते हैं वैसे ही दिखते हैं, तो दैट इज़ इरेक्ट, ठीक है, हमारी जो इमेज होती है वो इरेक्ट होती है, सीधी बिल्कुल। सेम साइज़ के होते हैं ऑब्वियसली, ना मोटे दिखते हैं ना हम पतले, ना लंबे ना छोटे, ठीक है, जैसे हमारी, हमारा साइज़ है वही हमें दिखता है हमारे मिरर में, तो सेम साइज़ की हमारी इमेज होती है जो साइज़ ऑब्जेक्ट का होता है। और सबसे बड़ी चीज़, distance of object equals to distance of image from mirror.
मतलब जो हमारा ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है, वही जितनी दूर हम खड़े हैं मिरर से, उतनी ही दूर हमारी इमेज आती है, ठीक है? और अगर हम कहीं मतलब पीछे जाएँगे तो हमारी इमेज भी पीछे होती है और अगर हम पास आएँगे तो हमारी इमेज भी पास आती है। तो मतलब डिस्टेंस हमेशा सेम रहता है ऑब्जेक्ट का मिरर से और इमेज का मिरर से, ठीक है? तो अगर हम रे डायग्राम देखें तो मैंने आपको अभी बताया कि जो प्लेन मिरर होता है, उसको हम ऐसे डिनोट करते हैं स्ट्रेट लाइन और फिर पॉलिश, ठीक है? तो इस पॉइंट पे हमारा इस सरफेस पे हमारा होता है रिफ्लेक्शन। तो ये मान लो कि हमारे पास पॉइंट है जिसका हम ये मतलब कोई ऑब्जेक्ट है जिसकी हमने इमेज देखनी है। अब ये ऑब्जेक्ट फाइनाइट भी हो सकती है, मतलब इस तरीके से हम बना सकते हैं, मतलब ये भी पॉइंट सोर्स लिया ना, तो इस टाइप से हम फाइनाइट सोर्स भी ले सकते हैं, ऐसा ऑब्जेक्ट भी। तो ये मान लो मेरा ऑब्जेक्ट है और इसने लाइट एमिट की है, ठीक है। तो ये लाइट, अब देखो यहाँ पे लाइट सीधी जा रही है इंसिडेंट रे, तो यहाँ पे जो एंगल है नॉर्मल के साथ, क्योंकि नॉर्मल ये खुद है ना, this is surface and this is normal, और इंसिडेंट रे भी नॉर्मल के अलॉन्ग ही जा रही है, तो मतलब एंगल आई यहाँ पे ज़ीरो है, क्योंकि नॉर्मल के साथ तो कुछ एंगल बन ही नहीं रहा, तो एंगल आर ऑल्सो ज़ीरो होना चाहिए, है ना, क्योंकि ये हमारा लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है कि angle I should be equal to angle R. तो जो एंगल आई था, रिफ्लेक्ट इंसिडेंट एंगल था, वही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होना चाहिए। तो ऐसे इंसिडेंट लाइट आएगी और वैसे सिमिलरली इस तरीके से रिफ्लेक्ट होके जाएगी, ठीक है, क्योंकि एंगल are भी ज़ीरो है तो नॉर्मल के साथ कोई एंगल नहीं बनाना। तो ये हमारी पहली रे। और एक और रे ले लेते हैं कि जितना एंगल इधर से बनाएगी और नॉर्मल के साथ उतना ही एंगल इंसिडेंट रे जो हो, इंसिडेंट एंगल जो होगा वही रिफ्लेक्टेड एंगल सेम बना के, तो ये यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाएगी। अब ये देखो, ये रिफ्लेक्टेड रे है एक, एक ये रिफ्लेक्टेड रे है। अब ये तो कहीं से कहीं तक मीट नहीं हो रही, तो यही मैं आपको बता रही थी कि मीट तो कभी नहीं होंगी, लेकिन इमेजिन कर रहे हैं कि they are appearing to meet, क्योंकि देखो अगर हम इसको बैकवर्ड प्रोड्यूस करें इमेजिनरी, तो ये हमें लग रहा है कि ये यहाँ पे मीट हो रही है और यहाँ पे हमारी बन रही है इमेज। तो ये हमारा प्लेन मिरर का कॉन्सेप्ट है। और एक और प्लेन मिरर का कैरेक्टरिस्टिक है, प्रॉपर्टी है कि जो हमारी इमेज होती है वो लेटरली इन्वर्टेड होती है, और ये आप चेक भी कर सकते हो, मतलब जो आपकी लेफ्ट हैंड साइड होगी वो आपकी इमेज में राइट हैंड साइड होगी, और जो एक्चुअल में ऑब्जेक्ट की राइट हैंड साइड होगी वो लेफ्ट हैंड साइड दिखेगी इमेज में, ठीक है, लेटरली इन्वर्टेड। कोई लेटर भी देखोगे अगर ए है तो वो उल्टा, मतलब अगर एफ ऐसे है तो ऐसे दिखेगा, ठीक है। तो मतलब आप इमेज में, मिरर में आप चेक कर सकते हो। तो ये हमारा मतलब आप खुद भी खड़ोगे तो आपका जो राइट हैंड होगा वो आपके इमेज में left hand left hand show होगा, ठीक है, लेफ्ट साइड शो होगी। तो ये हमारा laterally inversion lateral inversion phenomena है और ये हमारी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इमेज प्लेन मिरर से जो इमेज बनती है और ये हमारा रे डायग्राम, ठीक है, और ये हमारा जो मेन था रियल और वर्चुअल का इमेजेस के डिफरेंस की मतलब इमेजेस होती किस टाइप की हैं और वर्चुअल इमेज का मतलब क्या होता है और रियल का रियल इमेज का मतलब क्या होता है और इनका डिफरेंस, ठीक। तो अब हमने प्लेन मिरर पढ़ा और प्लेन मिरर पे कैसे हमारी इमेज मतलब रे डायग्राम बनाया कि कैसे इमेज बनती है वर्चुअल इमेज, और हमने देखा कि उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती है इमेजेस की, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं। तो अब है हमारे पास स्फेरिकल मिरर्स, जो हमारा इस चैप्टर का मेन एम है, ठीक है, जो बेसिक हमने इसमें पढ़ना है वो स्फेरिकल मिरर से ही स्टार्ट हो रहा है। तो स्फेरिकल मिरर्स में क्या है कि the reflecting surface of such mirrors can be considered to form a part of the surface of a sphere. मतलब जो इस मिरर्स का रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, मतलब मान लिया कि हमने ये हमारे पास रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, तो ये जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है हम क्या मान के चलते हैं कि ये हमारे स्फीयर का पार्ट है। मतलब अगर मैं इसको कंप्लीट करूँ तो मेरे पास क्या बन क्या बन रहा है, स्फीयर। तो मतलब एक स्फीयर का हल्का सा पार्ट लिया तो वो हमारे पास क्या है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस, और बाकी सिर्फ एक इमेजिनरी स्फीयर है, मतलब एक पूरा स्फीयर का छोटा सा पार्ट हमारे पास रिफ्लेक्ट करवाएगा, मतलब वो सरफेस हमें रिफ्लेक्टिंग सरफेस देगा। तो such mirrors whose reflecting surfaces are spherical, ठीक है, तो रिफ्लेक्टिंग सरफेस हमारा स्फेरिकल है, पहले हम प्लेन मिरर पढ़ रहे थे, है ना, स्ट्रेट, तो these are called spherical mirrors. तो जो दो इनके टाइप्स है that are concave mirror and convex mirror. तो कॉनकेव मिरर में हमारे पास क्या है, a spherical mirror whose reflecting surface is curved inwards like this, ठीक है, तो ये हमारे पास रिफ्लेक्टिंग सरफेस है और यहाँ पे पॉलिश होगी, तो इनवर्ड्स कर्व होगा, ठीक है, या फिर आप स्पून का फ्रंट पार्ट देख सकते हो जिससे आप ईट करते हो, ठीक है, वो ऐसे इनवर्ड होता है। तो यहाँ पे और इसका जो फेस होगा, अगर मैं इसको कंप्लीट करूँ, ठीक है, डॉटेड लाइन से मैंने बनाया भी हुआ है डॉटेड पेंसिल से, अगर मैं इसको इन इस इस पार्ट को स्फीयर बनाने की कोशिश करूँ तो इसका जो सेंटर होगा बीच में उसकी तरफ ये इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस फेस करेगा, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है, कॉनकेव मिरर कर्व्ड इनवर्ड्स, है ना, एंड फेसेस टुवर्ड्स सेंटर, क्योंकि इसको जब हम कंप्लीट करेंगे तो सेंटर हमारा यहाँ पे बनेगा। And it is also called converging mirror, क्योंकि ये सारी रेज को कन्वर्ज करेगा, मतलब सारी रेज को एक पॉइंट पे मीट करवाएगा। वो हम देखेंगे कि कैसे रे डायग्राम बनता है, ठीक है। Next is convex mirror. Convex mirror में क्या है, a spherical mirror whose reflecting surface is curved outwards. क्यों? क्योंकि इसका uh, इस टाइप से है, मतलब ये चीज़ है, जैसे ये इनवर्ट था कॉनकेव मिरर तो ये हमारा, ये इस चीज़ पे होगा रिफ्लेक्शन और यहाँ पे होगी पॉलिशिंग तो बिल्कुल ऑपोजिट तो ये कर्व्ड आउटवर्ड्स है और यहाँ पे हमारा रेज आएँगी और रिफ्लेक्ट होंगी इस वाले सरफेस पे। और इसका, क्योंकि अगर हम वो बनाएँ कर्व पूरा कंप्लीट करें तो सेंटर अब अब की बार यहाँ पे बनेगा, है ना? और तो उल्टा है बिल्कुल कि सेंटर यहाँ बनेगा और कर्व जो रिफ्लेक्शन होगी वो इस सरफेस पे होगी। लेकिन in the case of concave mirror जब हम कंप्लीट करते हैं स्फीयर तो सेंटर जिस साइड पे बनेगा, उसी साइड पे हमने क्या करनी है रिफ्लेक्शन ठीक है? तो यहाँ तक हम इस वीडियो में हम यहीं तक करेंगे कि कॉन्वेक्स मिरर्स और कॉनकेव मिरर्स क्या होते हैं स्फेरिकल मिरर्स और हमने क्या पढ़ा है plane mirrors types of images तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे रूल्स कि हम कैसे किसी इमेज को बना रहे हैं कॉनकेव मिरर से और कॉन्वेक्स मिरर से, फिर हम रे डायग्राम्स को समझेंगे, ठीक है? So thank you everyone for watching this video and कोई भी अगर क्वेरी हो तो आप पोस्ट कर सकते हैं कमेंट्स में। Thank you.